मैं देख रहा हूँ कि आप मेहनत कर रहे हैं आपने अब तक 14 लोगों को जोड़ा है क्राइम फ्री भारत मिसन एप से जी सर लेकिन साइद आपने ये समझ नहीं पाया है कि इसे करना कैसे है जी सर जी सर इसमें एक चीज ये समझना होगी कि हमें दस ऐसे लोगों को जोड़न है जिनमें उर्जा ज्यादा हो जो अपने स्वयम के लिए और अपने बच्चों के लिए अच्छा भारत पैदा करना चाहते हो जी सर तो हमने देखा कि जो 14 लोग आपने जोड़े हैं आगे लोगों को जोड़ने की कारवाई नहीं की है मैं उन्हें सर एक्टिव करूंगा हाँ एक्चुली मैं इसमें हमें एक चीज यह समझना चाहिए कि पहले तो यह मालूम होना चाहिए कि एकईस लक्षों के तहत हमें महापरवर्तित भारत मिलेगा जो आज के भारत से भिन होगा बुरकुल जी सर इसमें हमें एक चीज और समझना पड़ेगी कि जो आज की र पार्टी आपको अच्छा भारत देने की इस्तिती में नहीं है ये बात आप मानते हैं क्या क्यों क्योंकि ये लोग जो है अपने लाव के लिए हमें जाती ओधरम के में बाड़ते हुए अच्छे लोगों को टिकेट नहीं देते हैं दुराचारी और अपरादियों को प्रवेंद्र इस बात को आप कहां तक समझते हैं जानते हैं महसूस करते हैं लेकिन हम सब का एक ही जीवन है हमें अपना जीवन और अपने बच्चों के लिए अच्छा भारत पैदा करने की सोच और समझ होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए तो जो 21 लक्षों के साथ आपको अच्छा भारत मिल रहा है और अधिक से अधिक लोगों को जोड़कर हम जो है अभी जो बरतमान में हमारे बोट से सरकार मनी हुई है उसे मजबूर करते हुए कुछ-कुछ अच्छा काम करा लें और यदि ये नहीं मानते हैं तो फिर हमारे लोग जो सबसे अधिक लोगों को जोड़े होंगे उन्हें चंद्रगुपत कहेंगे और उनके पास खुच चलकर टिकेट पहुँच जाएगा और हम सबी लोग जो है अपने चंद्रगुपतों को थाली बजाकर दीपक जलाकर जब विज़ई बनाएंगे तो वो बिना खर्च के बिना होर्डिंग लगाए बिना प्रचार किये जीच जाएंगे और फिर हम स्वयम पार्लियमेंट में बैठकर जिन नियम कानूनों को बदलने के लिए हमारे दोरा चुनिगई पार्टियों से हम लोग रोज निवेदन कर रहे हैं वो काम हम स्वयम पार्लियमेंट में बैठके कर पाएंगे ये बात आपको कहां तक समझ में आई है बर्कुल जी सर्थ जब हम वहां बैठेंगे तो अपने निरने स्वयम ले सकेंगे निरने तो पहले ही ले चुके हैं 21 लक्षों के साथ हमें परवर्थे तो भारत लेना है ये निरने हो चुका है इसके मॉडल्स बन चुके हैं इसकी टेक्नलोजी भी बन चुकी है इसे जमीन पर उतालने की प्रकुरिया भी निदारत है इसमें जो है प्रकरिया जो है पहले पंदरा दिन तक लाइव टेली कास्ट के माध्यम से जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट हैं वो डेलिबरेट करेंगे और उनकी जो सुझाओ हैं उसके आधार पर पहला रिफाइन्मेंट होगा पहला सुधार होगा फिर पैंतालिस दिन तक आम लोगों से अलग अलग जो अना छेतरों में लाइव चर्चा रहेगी वो भी पैंतालिस दिन तक और जो आम पबलिक की संकाएं को संकाएं सुझाओ प्राप्त होंगे उसके आधार पर दूसरी डिगरी का रिफाइन्मेंट होगा फिर जो चंद्रगुप्त हैं जो कि अपने तीसरे स्थान पर कहा है जोनोंने सब लोगों को जोड़ा है ये लोग भी जो है चुकि पुब्लिक से हम उनकी बात पहले पूछ चुके हैं तो य ये योजना लॉग ये सब चीज जो है फिर पार्लियमेंट में पेस की जा सकेगी तो यदि हम मैंसे कोई गलत व्यक्ती भी अधिक से अधिक लोगों को जोड़ कर आ भी जाता है तो क्या वो कोई गरवड़ी कर पाएगा जी नहीं कर पाएगा क्या वो 21 लक्षों को जमीन पे उतरने में कोई बाधा पैदा कर पाएगा जी नहीं कर पाएगा तो आपको नहीं लगता है कि हमें दस सबसे उड़जावान लोगों को पहचानना है और फिर पीछे लगे रहना है उन्हें मोटिवेट करना है कि वो भी आगे दस उड़जावान लोगों को अपने नो दिन में चमतकार हो जाएगा नो दिन का समय बड़ा समय है या छोटा समय है नहीं नहीं सही समय है ब्रुकुल जादा बड़ा समय नहीं है और फिर आज जो हमारे बोट से सत्ता में बैठे लोग हैं वो हमारे साथ अन्याय भी नहीं कर पाएंगे कुछ गलत होगा तो हम छट पर चड़कर उनको मजबूर करेंगे कि प्रभावी कारवाई तत्काल हो फिर हर व्यक्ति को अपने अपने इस तर पर लडाई लडना पड़ेगी क्या जी नहीं अपने इस तर पर नहीं लडने पड़ेगी लडाई अपना आप चालू रही है तो अब क्या तरवेंदर जी मैं आपसे अनरोध करूँ कि जैसे जो आपने 14 लोगों को जोड़ा है पहले तो यह सुनिशित कर लें कि उनमें उर्जा है के नहीं है उनको मॉटिवेट करें और दस सबसे ज़्यादा उर्जावान लोगों को सपत दिलाएं संकल्प दिलाएं के वो भी आगे ददस को जोड़ें और यदि हमने संकल्प नहीं तोड़ने दिया तो यह महाचमतकार हो जाएगा हम जो है बहुत कम समय में ही इस सितिती में आ जाएंगे के हमारे बोट से चुनी हुई ये सरकारें हमारी बात सुनने के लिए विवस होंगी और यदि हमें नहीं सुनेंगे तो दो हजार उन्तिस में हम उने रिपलेस भी कर पाएंगे जी सर जी सर गुर्कुल जी तो रज़रा जी हमारी बात जो है वो रिकॉर्ड हो रही है और कल तक पब्लिस होगी तो आप अपने साथियों को अपने लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं जी मैं ये संदेश देना चाहता हूँ कि यह है देश करप्सन और अपराद मुक्त जल्दी से जल्दी हो और इसके लिए जो है क्राइम फ्री भारत मिसन एप को डाउनलोड करें अपने से जोड़े सबसे अधिक उर्जावान लोगों को जोड़ें और उन्हें मॉटिवेट करें संकल्पित करें सपत्वित करें कि वो भी यही कारवाई जारी रखें तब हम अपने से दोरा चुने गए इन राजनेताओं को मजबूर कर पाएंगे कि वो आज हमें नियाए दे और एदी वो नहीं मानते हैं तो दोहजार उन्तिस में हम उन्हें रिपलेस कर पाएंगे जी सर्थ जै हिंद जै बारत बंदे मातरम जै गुर्देव